hello दोस्तों, फिर से आ गए हम एक नई वीडियो में और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों आज हम experiment कुछ हटके करने वाले हैं। काफ़ी दिन से मैं एक experiment करने की सोच रहा था, तो मेरे दिमाग में नींबू से जिससे हम नींबू पानी बनाते हैं, तो दोस्तों इसको लेके एक आइडिया आया क्यों ना इसको सोडे के अंदर मिलाया जाए और देखें कि क्या रिएक्शन हमें देखने को मिलती है। तो दोस्तों आज हम इसी चीज़ को लेके एक experiment करने वाले हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मिलते हैं experiment के अंदर।
हमारे तो दिमाग में ही न्यूक्लियर बम है, आप ऐसा घर पर ट्राई करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें।
तो दोस्तों पहले हम मिलाते हैं इस बोतल के अंदर पानी। तो दोस्तों हमने इसके अंदर नींबू डाल दिया है। अब हम इसके अंदर डालने वाले हैं थोड़ा सा उजाला। घर घर में यूज़ होता है, बहुत ही छुपके इसको उठाना पड़ा है क्योंकि डांट पड़ सकती थी मुझे। और दोस्तों इतना बहुत है, ज़्यादा वेस्ट करने से फ़ायदा नहीं है। थोड़ा सा और डालते हैं इसके अंदर, रिएक्शन और ज़्यादा अच्छी में देखने को मिलेगी। और ये दोस्तों ये हो चुका है हमारा। अब इसको हल्के से हम देखिए दोस्तों किस तरीके से इसमें इफेक्ट देखने को मिल रहा है। पूरी तरह से घुल नहीं पाया है, हालांकि रिएक्शन इसने कंप्लीट नहीं की है। अब हम इसको थोड़ा सा हिला के मिला लेंगे दोस्तों। अब हम सेंसिटिव चीज़ों को यहाँ से हटा के रख देंगे दूर। ये हमने रख दिया है कैमरा दूर। अब दोस्तों फाइनली बात आती है इसके अंदर लास्ट इंग्रेडिएंट डालने की, जिसके बाद हमारी जो रिएक्शन है वो हमें देखने को मिलेगी। तो दोस्तों उसके लिए हमें थोड़ा सावधानी के साथ डालना पड़ेगा। ये है दोस्तों बेकिंग सोडा, हर घर में अवेलेबल होता है ये। और इसको हमें डालने के लिए थोड़ा सा ना जुगाड़ अपनाना पड़ेगा, नहीं तो ये सारा फैल जाएगा। और जैसे ही इसको हम अंदर डालेंगे देखना कैसे रिएक्शन होगी इसकी।
देखा दोस्तों आपने किस तरीके की एकदम से इसमें रिएक्शन देखने को मिली है, काफ़ी अच्छा इफेक्ट देखने को मिला है। एकदम से जैसे ही हमने डाला इसके अंदर तो एकदम से ये बाहर निकल के आया और बहुत ही अच्छा लगा देखने में। और इसमें हम कलर दूसरा भी चेंज कर सकते थे और इसको और अच्छे तरीके से हम कर सकते हैं, लेकिन उसको हमें ज़रूरत होगी कोका कोला की और एक इनो की। इनो डालने के बाद इसका बहुत तेज़ इफेक्ट देखने को मिलता। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसको हम बहुत बड़े लेवल पे करें तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, धन्यवाद।